नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल D Garden में। तो आइए जान लेते हैं देश भर के मौसम का पूर्वानुमान, लेकिन उससे पहले एक नज़र डाल लेते हैं मानसून के नए ताज़ा वेदर अपडेट पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, आज मानसून ने आगे को बढ़वार करते हैं हरियाणा के आधे से ज़्यादा भागों को कवर कर लिया है और पंजाब के भी उत्तरी पश्चिमी भागों पर पहुँच गया है। और अब केवल पंजाब, पश्चिमी राजस्थान और हरियाणा के कुछ भाग बचे हैं जिन्हें मानसून आगे को बढ़वार करते जल्दी ही कवर कर लेगा। लेकिन दोस्तों, भले ही मानसून ने आज हरियाणा के ज़्यादातर भागों को या ज़्यादातर हिस्सों को कवर कर लिया हो, लेकिन मानसून के आने के बाद में जो अच्छी तेज़ बारिश होने की संभावनाएँ बनती हैं, उस तरह की बारिश ना ही तो हरियाणा में देखने को मिल रही है, ना ही एनसीआर दिल्ली और ना ही पश्चिम उत्तर प्रदेश में। हालाँकि भारतीय मौसम विज्ञान या आईएमडी ने आज के अपने वेदर अपडेट में, यानी कि तीस जून के जीएफएस मॉडल में एनसीआर दिल्ली, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावनाएँ जताई थी, लेकिन उस तरह की बारिश इन राज्यों में नहीं हो पाई है। हालाँकि दोस्तों, आईएमडी ने मौसम विभाग ने आज के अपने नए ताज़ा वेदर अपडेट में फिर से हरियाणा, एनसीआर दिल्ली और पश्चिम उत्तर प्रदेश को लेकर के रेड अलर्ट जारी कर दी है। अगले 24 घंटों के दौरान, यानी कि पहली जुलाई में फिर से कई इलाकों में भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावनाएँ जताई है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि अगले 24 घंटों के दौरान भी इन राज्यों में भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावनाएँ बन पाएँगी, क्योंकि हम रोज आपको मौसम की जानकारी देते हैं और सारी की सारी मौसम जानकारी हम आईएमडी के भारतीय मौसम विज्ञान के जीएफएस मॉडल के आधार पर आपको बताते हैं। और मैं ही क्या, जितने भी यूट्यूब पर चैनल है मौसम की जानकारी देते हैं, वे सभी के सभी आईएमडी के जीएफएस मॉडल के आधार पर ही आपको जानकारी देते हैं या बताते हैं। लेकिन 29 जून से आईएमडी ने देश के मैदानी राज्यों में भारी बारिश की संभावना जताई थी, फिर 30 जून में जताई और फिर आज पहली जून में जताना शुरू कर दिया है। यानी कि मुझे नहीं लगता कि पहली जुलाई में भी देश के मैदानी राज्यों में कोई भारी मूसलाधार बारिश हो पाएगी। हालाँकि कुछ अन्य वो जो वेदर मॉडल है या अन्य वेदर ऐप हैं, वे इस भारी बारिश को देश के मैदानी राज्यों में 2 जुलाई से और 3 जुलाई के बीच में दर्शा रहे हैं, क्योंकि जो वेदर सिस्टम है वह धीरे धीरे, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैदानी राज्यों में या दिल्ली के आसपास लगभग 2 जुलाई की रात तक पहुंचेगा, जिससे 2 जुलाई की रात से या सुबह से और 3 जुलाई तक देश के मैदानी राज्यों में भारी बारिश होने की संभावनाएं बन जाएँगी। ऐसी संभावनाएँ अन्य काफ़ी वेदर ऐप दिखा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, हम सारी की सारी जानकारी देते हैं आईएमडी के जीएफएस मॉडल के आधार पर, तो इसलिए मैं आपको जो भी जानकारी देने वाला हूं वे केवल जीएफएस मॉडल के आधार पर ही देने वाला हूं। तो अगले 24 घंटों के दौरान भी आईएमडी ने हरियाणा, एनसीआर, दिल्ली, पश्चिम उत्तर प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के भी काफ़ी भागों में भारी से भारी बारिश या कुछ इलाकों में मूसलाधार बारिश होने की संभावनाएं जताई है। तो आइए जान लेते हैं इन सभी राज्यों के किन किन भागों में या किन किन जिलों में अगले 24 घंटों के दौरान भारी बारिश या किन जिलों में मूसलाधार बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। तो शुरुआत करते हैं देश के पहाड़ी राज्यों से। जम्मू कश्मीर में तो अगले 24 घंटों के दौरान कोई खास ज़्यादा अच्छी बारिश होने की संभावना नहीं है, लेकिन हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के चंपा, कांगड़ा, हमीरपुर, ऊना, बिलासपुर, मंडी, सोलन, शिमला और सिरमौर और उत्तराखंड के भी देहरादून, हरिद्वार, गढ़वाल, टिहरी गढ़वाल, अल्मोड़ा, नैनीताल, चंपावत, ऊधम सिंह नगर इन जिलों के काफ़ी भागों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावना बनी रहेंगी। इसके अलावा बात करें मैदानी राज्यों की तो दोस्तों पंजाब के मध्य पश्चिमी भागों में तो केवल हल्की फुल्की बारिश है, एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है, लेकिन पंजाब के पटियाला, संगरूर, मनसा, बरनाला, भटिंडा इन जिलों के कुछ भागों में अच्छी तेज बारिश होने की संभावनाएं अगले 24 घंटों के दौरान बनी रहेंगी। इसके अलावा बात करें हरियाणा की तो हरियाणा के ज़्यादातर भागों में मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी करते हुए भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावना जताई है। जी दोस्तों, पंचकुला, चंडीगढ़, यमुनानगर, अंबाला, कुरुक्षेत्र, कैथल, करनाल, पानीपत, सोनीपत, जींद, रोहतक, भिवानी, महेंद्रगढ़, चरखी दादरी, रेवाड़ी, गुरुग्राम, मेवात, पलवल, फरीदाबाद इन जिलों के ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान मौसम विभाग ने भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावना जताई है। हालांकि सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, जींद इन जिलों के कुछ भागों में केवल हल्की बारिश है, एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना बनी रहेंगी। एनसीआर दिल्ली के भी ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान रेड अलर्ट जारी करते हुए भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावना जताई है। और इसी के साथ में पूर्वी राजस्थान के भी जो उत्तरी भाग है, झुंझुनू, सीकर, जयपुर, अलवर, दौसा, भरतपुर, नागौर इन जिलों के भी ज़्यादातर भागों में मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के दौरान रेड अलर्ट जारी करते हुए भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावना जताई है। हालांकि पूर्वी राजस्थान के जो दक्षिणी भाग है, जालोर, सिरोही, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, झालावाड़, बारान, कोटा, बूंदी, भीलवाड़ा इन जिलों के ज़्यादातर भागों में हल्की या हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना बनी रहेगी। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के भी जो भाग या जो जिले एनसीआर दिल्ली के आसपास है या एनसीआर दिल्ली से सटे हुए हैं, जैसे शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, हापुड़, बुलंदशहर, अलीगढ़, मथुरा, आगरा, हाथरस, फिरोजाबाद इन जिलों के ज़्यादातर भागों में मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी करते हुए भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावना जताई है। हालांकि इसके अलावा उत्तर प्रदेश के आप ये जो उत्तरी भाग देख पा रहे हैं, यानी कि चाहे पूर्वी उत्तर प्रदेश हो चाहे पश्चिमी उत्तर प्रदेश हो, यानी कि जो पूरे के पूरे भाग है, यानी कि सहारनपुर से लगा करके बिजनौर, मुरादाबाद, अमरोहा, रामपुर, बरेली, पीलीभीत, शाहजहाँपुर, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, सीतापुर, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गोरखपुर, गोंडा, बस्ती इन जिलों के ज़्यादातर भागों में हल्की से मध्यम बारिश व कुछ भागों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। हालांकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश और पूर्वी उत्तर प्रदेश के जो अन्य भाग है या अन्य जिले हैं, जैसे कासगंज, फर्रुखाबाद, एटा, मैनपुरी, फिरोजाबाद, कन्नौज, औरैया, इटावा, कानपुर, कानपुर देहात, लखनऊ, उन्नाव, बाराबंकी, अयोध्या, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, मऊ, सुल्तानपुर, जौनपुर, प्रतापगढ़, कौशाम्बी, प्रयागराज, मिर्जापुर, चंदौली, सोनभद्र, बांदा, चित्रकूट, फतेहपुर, रायबरेली, अमेठी, उन्नाव इन जिलों के ज़्यादातर भागों में हल्की बारिश होने के साथ साथ कुछ भागों में हल्की से मध्यम बारिश व कुछ इलाकों में तेज बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं बिहार की, तो बिहार के भी जो मध्य उत्तरी भाग हैं, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, वैशाली, पटना, समस्तीपुर, बेगूसराय, सहरसा, मधेपुरा, भागलपुर, कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज, अररिया, सुपौल, दरभंगा, मधुबनी, सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर इन सभी जिलों के ज़्यादातर भागों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। हालांकि बिहार के जो दक्षिणी भाग हैं, औरंगाबाद, गया, नवादा, शेखपुरा, लखीसराय, जमुई, बांका, मुंगेर इन जिलों के ज़्यादातर भागों में हल्की या एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना बनी रहेंगी। इसके अलावा झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश के सभी भागों के साथ साथ मराठवाड़ा और विदर्भ के भी कुछ भागों में अगले 24 घंटों के दौरान हल्की बारिश होने के साथ साथ कुछ भागों में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। हालांकि गुजरात के ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान भी अच्छी तेज बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। जी हाँ दोस्तों, साबरकंठा, पाटन, मेहसाणा, अरवली, गांधीनगर, महिसागर, दाहोद, पंचमहल, छोटा उदयपुर, अहमदाबाद, आनंद, बड़ोदरा, छोटा उदयपुर, भरूच, नर्मदा, सूरत, तापी, दंग, नवसारी, बलसाड़ और इसके अलावा सौराष्ट्र के भी देवभूमि, द्वारका, पोरबंदर, जूनागढ़, अमरेली, भावनगर, गिर सोमनाथ, राजकोट, बोटाद, जामनगर, मोरबी इन जिलों के ज़्यादातर भागों में हल्की से मध्यम बारिश और कुछ इलाकों में अच्छी तेज बारिश होने की संभावना अगले 24 घंटों के दौरान भी बनी रहेंगी। हालांकि महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक के कोस्टल इलाकों में भी अच्छी बारिश होने की संभावनाएं हैं। तो दोस्तों ये थी आज की मौसम जानकारी। एक नई जानकारी के साथ फिर मिलता है, तब तक के लिए सभी दोस्तों को नमस्कार।